अब आप बोलोगे कि ये चीज आपके काम में आएँगी कि नहीं आएँगी। लाइक जैसे आप लोग आईटी में स्टार्ट करोगे अपना करियर, तो आपको लगता होगा कि ये चीजें काम में नहीं आएँगी। बहुत लोगों को क्या लगता है कि मैंने अपना लिनक्स पढ़ लिया और हो गया, अब मैं आईटी में काम कर सकता हूँ। ऐसा नहीं होता है। मैं इतने बड़ा हो गया, आज भी मेरे को सब्जी नहीं लेते आती। अभी मेरा छोटा बच्चा ही है, वो मेरे मम, मतलब उसकी मम्मा को, मतलब मेरी वाइफ को बोलता है कि आई लव यू मम्मा, आई लव यू पप्पा, पप्पा। तो मेरे को लव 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 बोला कहता है। <laughs> दो टाइप की समझदारी होती है, एक होती है टेक्निकल और दूसरी क्या होती है, क्या होती है वो माँ बाप से सीखने को मिलती है।
दुनियादारी वाली।
हम्म, दुनियादारी वाली। दुनियादारी की समझदारी पता है आप लोग कैसा होता है? पता है क्या? देखो एक, एक एग्जांपल बताता हूँ। जैसे नॉर्मली क्या होता है ना कि दुनियादारी मतलब जैसे अगर मैंने किसी को बोला कि भाई एक काम करना, मार्केट से मेरे को चार चीजें चाहिए, मेरे को आलू चाहिए, बैगन चाहिए और दो कोई तो भी चीजें चाहिए, क्योंकि मेरे को दो ही सब्जी के नाम पता है, इसलिए मैं दो नाम सब्जी के नाम ले लिए। तो अगर मैंने आप लोगों को सौ रुपए दिए तो आपको पता होना चाहिए कि कौन से सब्जी मंडी से मेरे को सौ रुपए में चार चीजें मिल जाएँगी। तो ये चीजें ना आपको दुनियादारी कौन सिखाता है? माँ बाप सिखाते हैं। अब आप बोलोगे कि ये चीज आपके काम में आएँगी कि नहीं आएँगी। लाइक जैसे आप लोग आईटी में स्टार्ट करोगे अपना करियर, तो आपको लगता होगा कि ये चीजें काम में नहीं आएँगी। बहुत लोगों को क्या लगता है कि मैंने अपना लिनक्स पढ़ लिया और हो गया, अब मैं आईटी में काम कर सकता हूँ। ऐसा नहीं होता है। IT is all about the politics. अगर आप आईटी के अंदर जब काम करने जाओगे ना, तो वहाँ पे भी बहुत सारा पॉलिटिक्स होता है। हर जगह पे पॉलिटिक्स है। पॉलिटिक्स कहाँ नहीं है भाई? अपने घर पे पॉलिटिक्स है, ऑफिस में पॉलिटिक्स है, आप लोगों के अंदर एक दूसरे के लिए भी पॉलिटिक्स होगा, तो ऑटोमेटिकली पॉलिटिक्स आती है। और पॉलिटिक्स सबसे ज्यादा कहाँ पे होती है? जहाँ पे पैसा आता है, राइट। दो भाई बहनों में पॉलिटिक्स है, दो भाइयों में पॉलिटिक्स है, माँ बाप में भी पॉलिटिक्स हो सकता है, है ना। तो सब जगह पे पॉलिटिक्स आती है। लेकिन आप लोगों को क्या है ना, इसको सीखने का है। अब बहुत बार ना लोगों को मैंने देखा है कि लोग ना फ्रस्ट्रेशन में भी आके जॉब छोड़ देते हैं। लाइक मेरी एक रिलेटिव है, तो उसका ना बड़ा अच्छी जगह पे जॉब लग गया, कंपनी का भी नाम बता देता हूँ, एटॉस इंटेल में लग गया उसका। अब फिर ना उसको क्या हुआ, रोज आने के बाद में, ऑफिस से आने के बाद में वो रोती थी कि मेरे मैनेजर ने मेरे को ऐसा बोला, मेरे कलीग ने मेरे को ऐसा बोला, राइट।
तो यहाँ पे क्या होता है ना, आईटी में सब दिन आपके सेम ही रहेंगे ऐसा नहीं है, है ना। जैसे एक दिन मैं आप लोगों को बड़ा चढ़ा के अच्छा भी बोलता हूँ, दूसरे दिन मैं आप लोगों को गाली भी दे दूंगा, तीसरे दिन आप मेरे को गाली दे दोगे, तो चलते रहता है, है ना। तो हमको क्या करना है, सबको साथ में लेके चलना है। ऐसा नहीं कि मेरे को किसी ने बोल दिया तो नहीं फिर मैं जॉब ही छोड़ दूंगा, मैं क्लास लेना ही छोड़ दूंगा, इससे आपका काम बनेगा नहीं। अब जब आप छोटे होते हो ना, अब मेरे घर वाले क्या करते थे ना, मेरे घर वाले, जैसे मेरे घर वालों ने मेरे को ना आज तक कभी सब्जी लाने के लिए भेजा ही नहीं। क्यों नहीं भेजा? क्योंकि हम इतने गरीब थे, उनको पता था कि अगर इसको मैंने दस रुपए दे दी है तो ये दस रुपए की खराब सब्जी लेके आएगा, है ना। अब मैं इतने बड़ा हो गया, आज भी मेरे को सब्जी नहीं लेते आती, तो ये गलती किसकी है? क्योंकि उन्होंने दस रुपए बचाने के चक्कर में, उन्होंने दस रुपए बचाने के चक्कर में वो कॉन्फिडेंस मेरे को अभी तक नहीं आया। मेरे को अभी तक पता नहीं कि सब्जी के भाव क्या है। हाँ, आप मेरे को ये पूछो ना कि भाई ये प्रोजेक्टर लाने का है दो लाख का, मैं लगे तो पूरा का पूरा एरोप्लेन खरीद सकता, लेकिन मैं सब्जी नहीं खरीद सकता। ये हंसने के मतलब आप सोचो, क्योंकि ये चीज ना हम लोगों को बचपन से नहीं सिखाई ना, तो वहां पे हम लोगों का कॉन्फिडेंस हमेशा डाउन होता है। अब मैं ये चीज आप लोगों को क्यों बता रहा, क्योंकि आप लोग जब आईटी में जाओगे ना तो आप लोगों को क्लाइंट के साथ में डेली बात करना है। लेट्स कंसिडर क्लाइंट ने आपको एक काम दिया, लेकिन मेरे से वो काम हुआ नहीं है, तो आप उसको ये बोलोगे कि भाई काम तो हुआ नहीं है, और काम हुआ नहीं है ये बताने का भी एक तरीका होता है। सो, उसको बोलना पड़ेगा कि भाई I have tried my best, मैंने ये अप्रोच ट्राई किया, ये अप्रोच ट्राई किया, ये अप्रोच ट्राई करते टाइम पे मेरे को ये चैलेंजेस आए। तो सामने वाले को अगर आप बताओगे ना कि मैंने हार्डवर्क किया लेकिन काम बना नहीं, तो वो सामने वाला समझ जाता है, है ना। वो बोलते हैं ना कि अगर लड़का लड़की प्यार में है तो प्यार जताना पड़ता है करके, वो सिस्टम है यहाँ पे। हम दोनों के भी घर पे वही झगड़ा होते है, आप मेरे को घुमाने लेके जाते नहीं और कभी एनिवर्सरी में विश भी नहीं करते। मेरे अब देखो मेरे भाई का अगर बर्थडे है तो मेरे घर पे वातावरण कैसा है ना, वातावरण मतलब क्या बोलते हैं उसको? माहौल, हाँ मेरे घर पे माहौल कैसा है ना, हम दोनों का भाई का बर्थडे है, लेकिन मेरे छोटे भाई का बर्थडे है, तो मैं उसको कभी जिंदगी में फोन करके नहीं बोलूंगा हैप्पी बर्थडे भाऊ। <laughs> तो हमारे घर पे वो माहौल नहीं है। जैसे मेरे पिताश्री का अगर मम्मी जी का अगर बर्थडे है, मेरे को आपके घर का पता नहीं, लेकिन मेरे घर पे तो अभी ऐसा ही है कि मैं अपने मम्मी को मतलब मेरी आई को कभी ऐसा फोन करके बोलूंगा नहीं कि हैप्पी बर्थडे आई। हाँ, हम कभी बोलते क्या कि अभी मेरा छोटा बच्चा ही है, वो मेरे मम मतलब उसकी मम्मा को मतलब मेरी वाइफ को बोलता है कि I love you mamma, I love you papa, papa, तो मेरे को लव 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 बोला कहता है। <laughs> <laughs> मेरे को कैसे तो भी हो जाता। तो हम वो माहौल से आए हुए हैं, है ना। लेकिन मेरी वाइफ वाला जो माहौल है ना, मतलब उनके घर वाला माहौल थोड़ा सा लाइक रोमांटिक एंड वो बोलते हैं ना मॉडर्न लेवल वाला है। तो उनको कैसा बर्थडे बोले, अब मेरे ना ससुर जी का बर्थडे था, साला मैंने अपने बाप को कभी विश नहीं किया। <laughs> तो मेरी वाइफ मेरे को प्रेशर डालती कि मेरे पापा को फोन करो। अब भाई ये आदमी से क्या ही बात करना, मेरे को समझ में नहीं आता। अभी ना मेरे छोटे बच्चे का ना बर्थडे है, आ, आयुष का अभी तेरह तारीख को, अभी वो तीन साल का होने वाला है। अब मेरे को बात बताओ, उनके पोते का बर्थडे है, है ना। अब मैं अपने घर वालों से बात कर लेता हूँ, हम हम जब फोन पे बात करते हैं ना, तो जैसे मैंने मैंने अपने घर पे फोन लगाया तो मैं हेलो नहीं बोलता, हम्म क्या चलो है, <laughs> तो हूँ मतलब समझ जाना आप, हेलो भाई वो। <laughs> तो हम वो जमाने से आए हुए हैं। हमारे यहाँ पे ऐसा नहीं है hello I how are you, <laughs> ऐसा नहीं था। तो मैंने अपने घर वालों से बात किया एंड मेरा एक्सपेक्टेशन क्या है कि मेरे घर वाले समझ जाएंगे कि बर्थडे है तो आना ही है। अब घर वाले को अगर इनविटेशन देते हैं कि यार मेरी मेरी जो वाइफ है ना मेरे पीछे लग गई, आपने तो मेरे पापा को बोला ही नहीं कि आओ करके। साला उनकी लड़की ने पूरा का मैनेज भी किया, उनको क्या बोलना। फिर भी मैंने कल रात को बोल बोल के पकड़ पकड़ के उनको बुलाया फोन पे, और मैंने बोला कि तैयारी हो गई क्या? मेरे को शर्म आई बोलने के लिए आओ करके, मैंने बोलता ही नहीं मैं। तैयारी हो गई मतलब आने की तैयारी हो गई मतलब हो गया उसमें। तो कहने का मतलब क्या है, आजकल का जो जमाना है ना, आजकल का बहुत ही ज्यादा एक्सप्रेसिव है, बहुत ज्यादा। मतलब अनलेस एंड अनटिल आप लोग एक्सप्रेस नहीं करोगे ना, तब तक सामने वाले को पता नहीं चलेगा कि आप काम कर रहे हो। इसका मतलब क्या है कि अगर आप पढ़ाई कर रहे हो तो मुझे पता होना चाहिए कि आप पढ़ाई कर रहे हो करके। अगर आप ऑफिस में जाके अगर काम कर रहे हो तो आपके मैनेजर को भी पता होना चाहिए कि आप काम कर रहे हो। नहीं तो क्या होगा, अगर मेरे पास में ऑन साइट जाने की अगर अपॉर्चुनिटी आई तो मैं उस बंदे को नहीं भेजूंगा वो बहुत ज्यादा काम करता है, मैं उस बंदे को भेजूंगा जो काम भी करता है एंड खुद को ज्यादा एक्सप्रेस भी करता है। सो स्पेशली हम लोगों का जो प्रॉब्लम है, specially I am talking about आपले मराठी माणसं, we are like very much conservative. Conservative बोलते हैं, I don't know exact word क्या बोलते हैं उसको, जो भी है, we are like very much conservative. तो हम ना एक एक्सप्रेस करने में थोड़े से पीछे पड़ते हैं because we are coming from like village background. अब मैं अगर इनसे बात कर सकता हूँ तो मेरे को ना वो मला तुला वाली लैंग्वेज नहीं जमती। मैं आज भी मेरे घर में जो प्रॉपर विदर्भ की लैंग्वेज है ना, जेवला का बे, अब बोल नहीं सकता। <laughs> तो आप समझ लो जेवला के बाद में क्या आता है। <laughs> तो मेरे घर पे वही प्रॉब्लम होती है कि मैं अपने बच्चे के साथ भी ना ऐसे आयुष आला का जेवला का <laughs> तो वो जो का वाला है ना पुणे वाला, वो मेरे से निकलता नहीं है। तो इसका मतलब ये नहीं कि हम पीछे है करके, इसका मतलब ये है क्या कि हम पीछे है। मैं बोलता हूं कि मेरे से सौ गुना ज्यादा इंग्लिश बोलने वाले लोग भी हमसे नीचे काम कर रहे हैं, कर रहे हैं ना भाई। मेरे से भी बहुत ज्यादा इंग्लिश मेरी एम्प्लॉय की है, बहुत ज्यादा है, लेकिन इसका मतलब यह है कि हम कम है करके। लेकिन अभी जो मार्केट में मुझे दिख रहा है ना, आप लोगों को स्टोरी बताने का पीछे का रीजन क्या है कि आप कुछ भी करो लेकिन सामने वाले को पता होना चाहिए कि आप लोग काम कर रहे हैं, नहीं तो पीछे से कोई आएगा एंड आपकी अपॉर्चुनिटी लेके चला जाएगा, आपको पता भी नहीं होगा। क्लियर है क्या जो मैं बोल रहा हूँ? ज्यादा की बातें कर रहा है क्या? ये सिलेबस में नहीं है, लेकिन मेरा काम क्या है, आउट ऑफ सिलेबस भी आपको बताना है, नहीं तो बोलेगा कोई आप तो साढ़े बारह बजे आते हो। <laughs> तो ये आपको समझना है, it's a part of ethics. ठीक है, हम्म, बोलो।
हेलो सर, जो आप बोल रहे हो ना वो सेम थिंग मेरे साथ पहले होता था। एक साल पहले
हाँ। <laughs>
मैं एक्सप्रेस नहीं कर पाता था कि मैंने क्या वर्क किया है, क्या करने वाला हूँ।
हम्म, ये बताना
तो उनको ऐसा लगता था मेरे बॉस को कि कुछ किया ही नहीं मैंने।
ऐसे ही होता है बाबा, ऐसे ही होता है। तो ये जमाना ऐसा नहीं है कि जस्ट काम करने वालों का, you need to work also and show also. Okay, थोड़ा सा फोकस करो।